Hello everyone, this is Shankar Pratap Singh and you are watching S P S Film on YouTube channel. So friends, आपकी कुछ बातों से मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट हुआ हूँ और जो आज मैं वीडियो बना रहा हूँ वो आप लोगों के लिए बहुत ख़ास है। Because mostly मैंने अपने कमेंट्स में पढ़ा है कि ज़्यादातर लोग बोलते हैं कि जो हमारी लाइफ में जो ये इंसिडेंट हुआ है ये एक्चुअल में क्यों हुआ है, इसके पीछे रीज़न क्या है, ज़रा आप हमें बताइए, हम आपसे कंसल्ट करना चाहते हैं, हम आपसे बात करना चाहते हैं। तो हज़ारों लोगों के कमेंट्स आते हैं, हज़ारों लोगों से नई नई चीज़ें पता चलती हैं। तो इन सब चीज़ों को जानते हुए, समझते हुए मैंने सोचा कि सबको बताना तो बड़ा मुश्किल है कि मैं सबको इंडिविजुअली समझाऊं बैठा के या सबसे मैं बात कर पाऊं। थोड़ा टाइम की शॉर्टेज है और थोड़ा सा काम से संबंधित थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि काम की इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है। बट मैंने ये सोचा है कि मैं आपको कुछ चीज़ें ऐसी बता दूं जिससे आपको ये पता चले कि जीवन में जो भी इंसिडेंट आपके साथ हुए हैं उसके पीछे रीज़न क्या है। और एक सबसे बड़ा जो रीज़न है वो है केतु। केतुआए, ओम किम केतुआए नमः, ओम गम गणपते नमः। तो जो आपकी कुंडली में जो आपके केतु महाराज जो हैं, उनका जो आपकी लाइफ में इम्पैक्ट पड़ता है वो बहुत बड़ा पड़ता है। और मोस्टली जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं वो केतु के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। यहाँ तक कि केतु किस हाउस में बैठा है, कौन सी राशि में बैठा है, तो ज़्यादातर एस्ट्रोलॉजर्स इन बातों के ऊपर विचार नहीं करते हैं। जब भी हम बर्थ चार्ट देखते हैं तो हम देखते हैं कि कौन सा प्लेनेट अपने एग्जल्टेशन में है, कौन सा प्लेनेट अपने बेनिफिक साइन में है, कौन सा प्लेनेट केंद्र में है। तो अच्छी अच्छी चीज़ों को हम देखते हैं, लेकिन कुछ जो नेगेटिव चीज़ें होती हैं उन चीज़ों पे कई बार हमारा ध्यान नहीं जा पाता है और ज़्यादातर लोग वो आपको बता नहीं पाते। तो लाइफ में जितना भी बहुत बड़ी जो चीज़ें होती हैं, यानी जो भी हमारी लाइफ में जो घटनाएं होती हैं, और जिन चीज़ों की भरपाई नहीं हो सकती, जो भी लाइफ में आपके साथ घटना घटी है उसकी आप पूर्ति नहीं कर पाते हैं, तो वो क्यों होता है और किस लिए होता है। एक्चुअल में जो सैटर्न है ना, वो हमें थोड़ी तकलीफ जरूर देता है, दर्द देता है, टेंशन देता है, एंजाइटी देता है, प्रॉब्लम देता है, लेकिन सैटर्न हमें आगे चल के वो चीज़ें दे देता है जहाँ पर सैटर्न की प्लेसमेंट है। राहु उन चीज़ों के पीछे हमें दौड़ाता है जहाँ पर राहु है, उन चीज़ों के पीछे हम दौड़ना शुरू कर देते हैं, दौड़ना शुरू कर देते हैं, दौड़ना शुरू करते हैं, दौड़ते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं। लाइफ खत्म हो जाती है लेकिन दौड़ खत्म नहीं होती। और ये जो दौड़ है ये नेक्स्ट बर्थ तक चलती है। केतु, मेरे हिसाब से केतु का जो पार्ट है वो आपकी लाइफ में सबसे बड़ा है, because Ketu जो है ना वो आपकी लाइफ में से चीज़ों को सक कर लेता है। यानी जो भी लाइफ में आपके साथ हुआ है, कोई अगर घटना घटी है, कोई अगर सप्रेशन हुआ है, कोई चीज़ अगर बिगड़ी है या कोई चीज़ आपके हाथ से निकली है, तो वो केतु के कारण ही हुआ है। Because Ketu का संबंध है सप्रेशन से, केतु का संबंध है डिटैचमेंट से, केतु का संबंध है कट ऑफ से। यानी जो भी चीज़ आपकी लाइफ से हट रही है यानी कट रही है, तो उसका संबंध केतु से है। केतु चीज़ों को स्लाइस कर देता है। और दूसरा केतु जो है ना, एक्चुअल में एस्ट्रोलॉजी में बोला जाता है कि केतु बहुत स्पिरिचुअल है, केतु बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक है और केतु अनमेटलिस्टिक चीज़ें हैं, अनमेटलिस्टिक है। ये चीज़ें ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं केतु बहुत ज़्यादा क्रूअल है। Because Saturn जो है वो इंसान को रुलाता ज़रूर है लेकिन उसके बाद देता है। राहु थोड़ा सा दौड़ाने के बाद देता है, लेकिन जो केतु है ना, उसके सामने आप कितना भी रो लो, केतु को कोई फर्क नहीं पड़ता। केतु बहुत ज़्यादा क्रूअल है। यानी जिस हाउस में केतु बैठा है, जिस राशि में केतु बैठा है, वो चीज़ें आपकी लाइफ से सेपरेट हो जाती हैं। और उन चीज़ों के लिए आप कितना भी एफर्ट्स लगा लो, कितना भी दौड़ लो, कितना भी भाग लो, कितना भी लोगों से बात कर लो, लेकिन उन चीज़ों को बचाना बहुत ही मुश्किल है। ऐसी बात नहीं इन चीज़ों की रेमेडी नहीं है, रेमेडीज़ में है, लेकिन जो रेमेडी है वो भी उन लोगों के लिए काम करती है जो लोग बहुत ज़्यादा किस्मत वाले हैं, सब लोगों के लिए रेमेडी काम नहीं करती। तो केतु अगर मान लो आपकी बर्थ चार्ट में अगर मान लो फर्स्ट हाउस में है, तो फर्स्ट हाउस में अगर केतु है तो फर्स्ट हाउस का संबंध है आपकी वाइटलिटी से, आपकी वाइटल एनर्जी से, आपके परफॉर्मेंस से, आपके ऑरा से, आपकी पर्सनैलिटी से, और जो आपकी पहचान है उसका संबंध भी फर्स्ट हाउस से है। तो केतु आपको इनिशियल लाइफ में बहुत अच्छी पहचान देगा। सोसाइटी में हो सकता है आपका बहुत नाम हो, आप एक एथलीट हो, आप एक प्लेयर हो, और जो भी फर्स्ट हाउस की जो राशि है उससे संबंधित जो चीज़ें होती हैं वो आप हो सकते हैं। जैसे मान लो फर्स्ट हाउस में लियो है तो आप हो सकते हैं बहुत अच्छे पॉलिटिशियन हो, पब्लिक के सामने जो आपकी इमेज है वो एक पॉलिटिशियन की हो या एक एक्टर की हो या एक आर्टिस्ट की हो। और अगर मान लो वर्गो है तो आप हो सकता है कि बहुत अच्छे डॉक्टर हों, ठीक है ना, और बहुत अच्छे हीलर हो, तो पब्लिक के सामने जो आपकी इमेज होगी वो एक डॉक्टर वाली और एक हीलर वाली हो सकती है। दूसरा, एक बिजनेस पर्सन आप हो सकते हैं। और मान लो एरीज है तो हो सकता है आप बहुत अच्छे एथलीट हो, बहुत अच्छे जिमर हो। तो जो भी राशि है उससे संबंधित चीज़ों को लेके फर्स्ट हाउस का रोल रहता है। तो केतु अगर फर्स्ट हाउस में होगा तो इनिशियल लाइफ में आपको बहुत नाम, बहुत पहचान, पब्लिक के सामने आपकी एक अच्छी इमेज होगी, सब लोग आपको जानते होंगे। लेकिन केतु का संबंध है सेपरेशन से। केतु आगे चल के आपको इन चीज़ों से सेपरेट कर देता है। ये हो सकता है कि जो आपकी वाइटल एनर्जी है वो ख़त्म हो जाए, ये हो सकता है कि जो सोसाइटी में आपकी जो पहचान है वो ख़त्म हो जाए, ये हो सकता है कि जो भी आज तक आपने अपनी इमेज बनाई है अपनी आइडेंटिटी के थ्रू, उन चीज़ों से आप सेपरेट हो जाएं। केतु अगर सेकंड हाउस में है तो आपकी फैमिली वैल्यू अच्छी हो सकती है, आप बहुत वेल्थी हो सकते हैं इनिशियल लाइफ में, पैसा जो है वो इजीली आपके पास आ सकता है।
लेकिन चीज़ों को आप आगे चल के सेव नहीं कर पाएंगे। जो भी आपकी वैल्यू है वो आपके हाथ से निकल सकती है, छूट सकती है। जो भी आपकी फैमिली वैल्यू है, यानी जिस भी फैमिली वैल्यू में आप जन्म आपने लिया है, जिस फैमिली वैल्यू को लेके आपने जन्म लिया है, वो फैमिली वैल्यू भी आपसे सेपरेट हो सकती है या आपके हाथ से निकल सकती है, या आप अपने फैमिली वालों से सेपरेट हो सकते हैं, या जो भी आपकी सेविंग है वो ख़त्म हो सकती है। केतु अगर थर्ड हाउस में है तो इनिशियल लाइफ में आप बहुत अच्छे कम्युनिकेटर हो सकते हैं, बहुत अच्छे जर्नलिस्ट हो सकते हैं, बहुत अच्छे न्यूज़ एंकर हो सकते हैं, टीवी, सीरियल, सिनेमा, ऐसी चीज़ों में आपका कोई ना कोई रोल हो सकता है और आप इन चीज़ों में बड़े फेमस हो सकते हैं। आप कोई फेमस जर्नलिस्ट हो सकते हैं, आप कोई फेमस टीवी एक्टर हो सकते हैं, कोई न्यूज़ एंकर हो सकते हैं। तो इन चीज़ों में आपको बहुत सक्सेस मिलेगी अर्ली लाइफ में, और ये जो सक्सेस मिलेगी आपको ईजीली मिल जाएगी, यानी आपको ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाना पड़ेगा। लेकिन केतु जो है वो डिटैचमेंट का कारक है और धीरे धीरे करके आप इन चीज़ों से डिटैच होना शुरू हो जाएंगे और एंड में चल के आप इन चीज़ों से सेपरेट हो जाएंगे। फोर्थ हाउस फोर्थ हाउस का संबंध हमारे सुख से है, मदर से है, होम से है, होमली कल्चर से है, एथनिक कल्चर से है। जो भी हमारी अर्ली एजुकेशन है उसका संबंध फोर्थ हाउस से है। फोर्थ हाउस हमारी कंट्री है, फोर्थ हाउस हमारा विलेज है, फोर्थ हाउस वो जगह है जहां आप रहते हैं। फोर्थ हाउस में अगर केतु आएगा तो family value, family culture, mother, homeland और कंट्री, इन सब चीज़ों से केतु आपको यहाँ सेपरेट कर सकता है, अलग कर सकता है। फिफ्थ हाउस फिफ्थ हाउस का संबंध रोमांस से है, रोमांटिक एक्टिविटीज से है, चाइल्ड बर्थ से है, क्रिएटिव परफॉर्मेंस से है, स्पेकुलेटिव गेन एंड फाइनेंस से है। फिफ्थ हाउस हमारा लक है, because fifth house का संबंध है पास्ट लाइफ डीड से, जो आप पास्ट लाइफ में करके आए हो वो आपका फिफ्थ हाउस है। फिफ्थ हाउस का संबंध चाइल्ड बर्थ से भी है और जो फिफ्थ हाउस है वो सेवेंथ हाउस का गेन हाउस है, यानी सेवेंथ हाउस यानी मैरिज, पार्टनरशिप, इन सब चीज़ों से जो गेन होता है वो आपका फिफ्थ हाउस है। तो फिफ्थ हाउस में अगर केतु होगा तो आपको चाइल्ड बर्थ से सेपरेट कर सकता है, रोमांटिक पार्टनर से आपको सेपरेट कर सकता है, अगर मान लो आप कोई क्रिएटिव आर्टिस्ट हैं, मान लो आप कोई एक्टर हैं, मान लो आप कोई परफॉर्मर हैं, मान लो आप कोई पॉलिटिशियन हैं, because fifth house का संबंध पॉलिटिक्स से भी है, तो इनिशियल लाइफ में इन चीज़ों में आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगी। या मान लो आप कोई प्लेयर हैं, यानी फिफ्थ हाउस का संबंध है गेम्स वगैरह से, अगर आप कोई प्लेयर हैं तो आपको इनिशियल लाइफ में इन चीज़ों में बहुत सक्सेस मिलेगी, लेकिन आगे चल के आप इन चीज़ों से सेपरेट हो सकते हैं। और I think शायद जो हमारे जो इंडियन क्रिकेटर हैं विराट कोहली, उनके बर्थ चार्ट में भी केतु शायद फिफ्थ हाउस में ही है। और जो माल्या हैं इंडस्ट्रियलिस्ट, उनके सेकंड हाउस में केतु है, या टॉरस साइन में शायद केतु है फोर्थ हाउस में, because taurus sign का संबंध भी सेकंड हाउस से है। केतु अगर फर्स्ट हाउस में या एरीज साइन में है तो बातें दोनों सेम होंगी, सेकंड हाउस में है या टॉरस में है तब भी प्रेडिक्शन आपकी सेम होगी। केतु थर्ड हाउस में है या जेमिनाई में है तब भी प्रेडिक्शन सेम होगी। केतु अगर कैंसर साइन में है या फोर्थ हाउस में है तब भी प्रेडिक्शन सेम होगी। यानी अगर केतु कहीं भी अगर कैंसर साइन में आता है तो जो फोर्थ हाउस के बारे में बता रहा हूँ कि केतु अगर फोर्थ हाउस में है या केतु कहीं भी कैंसर साइन में है तो जो आपकी प्रेडिक्शन होगी वो केतु के अकॉर्डिंग होगी, जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो फिफ्थ हाउस में अगर केतु है तो इनिशियल लाइफ में आपको बहुत सक्सेस मिलेगी, बहुत अच्छे प्लेयर बन जाओगे, इजीली आप एक टॉप रैंक पे पहुंच जाओगे, एक टॉप हाई लेवल पे पहुंच जाओगे, आप बहुत अच्छे क्रिएटिव पेंटर हो सकते हैं, आप बहुत अच्छे पॉलिटिशियन हो सकते हैं, आपका सोसाइटी में बहुत नाम हो सकता है। इनिशियल लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगी, लेकिन आगे चल के केतु आपको इन चीज़ों से सेपरेट कर देगा, because Ketu जो है ना वो हमारा पास्ट लाइफ एक्सपीरियंस है। जो भी हम पास्ट लाइफ में करके आए हैं, जो भी हमने पास्ट लाइफ में कर लिया है, वो हम इस लाइफ में नहीं करेंगे, क्योंकि इस लाइफ में हम वो करेंगे जहाँ पर राहु बैठा हुआ है। तो राहु जो है वो आपकी डेस्टिनी है, राहु जो है वो आपकी लाइफ का गोल है, जिस तरफ आप जा रहे हो वो राहु है, और जहाँ से आप आ रहे हो वो केतु है। तो केतु हमारा पास्ट लाइफ एक्सपीरियंस और इनिशियल लाइफ एक्सपीरियंस, जो भी हम इनिशियल लाइफ में जो सीखते हैं, जो भी हम एक्सपीरियंस लेते हैं, वो केतु है। राहु और केतु जो है ना वो हमारे एक्सपीरियंस है। केतु इनिशियल लाइफ का एक्सपीरियंस है और राहु लेटर लाइफ का। केतु सेपरेशन का कारक है और राहु जहां पर बैठता है उन चीज़ों की तरफ हम बढ़ जाते हैं, यानी उन चीज़ों की तरफ हम जाना स्टार्ट हो जाते हैं और वो चीज़ें हमें लाइफ में मिलती हैं।
लेकिन उसकी जो डिज़ायर है वो कभी ख़त्म नहीं होती। इसके चक्कर में नेक्स्ट बर्थ होता है और फिर दोबारा से राहु केतु शुरू हो जाता है। केतु अगर सिक्स्थ हाउस में है तो सिक्स्थ हाउस जो है उसका संबंध है एनिमी से, डेप्ट से, डिजीज से, कॉन्फ्लिक्ट से, लिटिगेशन से। तो सिक्स्थ हाउस में अगर केतु होगा तो इनिशियल लाइफ में आप ज़्यादातर देखेंगे कि आप ऐसे एनवायरनमेंट में रह रहे हैं जहां पर आपको कुछ ऐसा काम करना पड़ रहा है जहां मान लो जैसे आपकी फैमिली में मान लो कोई पर्सन बीमार है तो आपको रेगुलर हॉस्पिटल जाना पड़ रहा है, रेगुलर आपको फार्मासिस्ट के पास जाना पड़ रहा है, वहाँ से दवाइयाँ लानी पड़ रही हैं और देना पड़ रहा है। और ये भी हो सकता है कि इनिशियल लाइफ में मान लो आपने कोई लोन वगैरह लिया हो, क्योंकि सिक्स्थ हाउस का संबंध प्राइवेट लोन से है, कोई लोन लिया हो और लोन आप पे कर रहे हैं, ठीक है ना। दूसरा ये भी हो सकता है कि इनिशियल लाइफ में आपके ऊपर कुछ कर्जा हो और वो कर्जा आप पे कर रहे हो, लेकिन आगे चल के केतु आपको इन चीज़ों से सेपरेट कर देगा। यानी आगे चल के ना तो आपके ऊपर कर्जा होगा, ना आपका कोई एनिमी होगा, और ना ही आपकी लाइफ में कोई टेंशन या कोई प्रॉब्लम होगी। प्रॉब्लम होगी लेकिन दूसरे टाइप की होगी, सिक्स्थ हाउस से संबंधित नहीं होगी। Because जो राहु है वो आपके ट्वेल्थ हाउस में होगा। अगर केतु सिक्स्थ हाउस में है तो ट्वेल्थ हाउस का संबंध है आइसोलेशन से, ट्वेल्थ हाउस का संबंध है ड्रीम वर्ल्ड से, ट्वेल्थ हाउस का संबंध है फॉरेन सेटलमेंट से, और ट्वेल्थ हाउस जो है वो हमारा हिडन प्लेजर है। तो आपका जो फ्यूचर है वो ट्वेल्थ हाउस है। तो सिक्स्थ हाउस की चीज़ों से केतु यहाँ आपको सेपरेट कर देगा। और ये भी हो सकता है अगर सिक्स्थ हाउस में केतु है तो आप बहुत अच्छे लॉयर हों, because sixth house का संबंध लिटिगेशन से है, फाइटिंग से है, तो आप बहुत अच्छे लॉयर हों और लॉ से संबंधित चीज़ों में आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज हो, because Ketu जो है ना वो हमारी मास्टरी है, हमारी नॉलेज है। सेवन्थ हाउस में अगर केतु होगा, सेवन्थ हाउस का संबंध है लाइफ पार्टनर से और बिजनेस पार्टनर से। दूसरा जो सेवन्थ हाउस है वो नाइन्थ हाउस का गेन है, यानी फादर से मिलने वाला गेन, गुरु से मिलने वाला गेन, वर्ल्ड ट्रैवल के थ्रू जो मिलने वाला गेन होता है वो सेवन्थ हाउस है। नाइन्थ हाउस जो है उसका संबंध हमारे रिलीजन से है, हमारे बिलीफ से है, जो भी हम गॉड के ऊपर बिलीव करते हैं, भगवान के ऊपर बिलीव करते हैं, उसका संबंध नाइन्थ हाउस से है। तो नाइन्थ हाउस के गेन हाउस में केतु बैठा है, तो केतु नाइन्थ हाउस की चीज़ों में इनिशियल लाइफ में गेन करवाएगा, बाद में केतु यहाँ से आपको सेपरेट कर देगा। तो सेवन्थ हाउस में अगर केतु है या लिब्रा साइन में कहीं भी केतु है तो केतु यहाँ पर आपको बिजनेस पार्टनर से, लाइफ पार्टनर से और जो भी आपने कोई डील किया है, जो भी आपने कोई एसोसिएशन किया है, उन सब चीज़ों से केतु यहाँ पर आपको सेपरेट कर देगा। Because past life में आप इन चीज़ों को एक्सपीरियंस ऑलरेडी कर चुके हैं और इनिशियल लाइफ में भी आपने बहुत सारा रिलेशन एक्सपीरियंस किया है, या ये हो सकता है कि जिस रिलेशन में रहे हैं उस रिलेशन से कहीं ना कहीं आपका जो इंटरेस्ट है वो धीरे धीरे करके हटने लग जाएगा। आप ये देखेंगे जो मैंने सोचा था वो चीज़ें ऐसी नहीं निकली है। तो केतु आपको लाइफ पार्टनर से और बिजनेस पार्टनर से यहाँ पर आपको सेपरेट कर सकता है। केतु अगर एट्थ हाउस में है तो एट्थ हाउस में केतु बहुत ही अच्छा माना जाता है, because eighth house का संबंध है ट्रांसफॉर्मेशन से, एट्थ हाउस का संबंध है डेथ एंड रिबर्थ से, एट्थ हाउस का संबंध है हिडन जितनी भी चीज़ें होती हैं, जैसे आपका मान लो एस्ट्रोलॉजी हो गया, तंत्रा हो गया, या जितनी भी मिस्टिकल जो नॉलेज होती है उनका संबंध एट्थ हाउस से है। एट्थ हाउस का संबंध सडन इवेंट से है, जो भी सडनली हमारी लाइफ में कोई इवेंट्स होता है तो उसका संबंध एट्थ हाउस से है, जैसे मान लो किसी की डेथ हो जाना। दूसरा एट्थ हाउस जो है वो हमारे पार्टनर की सेविंग है, हमारे पार्टनर की फैमिली वैल्यू है, हमारे पार्टनर की फैमिली है। और एट्थ हाउस हमारे पेरेंट्स से मिलने वाला इनहेरिटेंस है, यानी जो हमें हमारे पेरेंट्स से जो मिलता है, जो भी मॉनेटरी गेन होता है या जो भी हमारे पेरेंटल जो पेरेंटल जो वैल्यू होती है उसका संबंध एट्थ हाउस से है। तो केतु अगर एट्थ हाउस में है तो इनहेरिटेड प्रॉपर्टी से आपको सेपरेट कर देगा, लाइफ पार्टनर की सेविंग से आपको सेपरेट कर देगा, लाइफ पार्टनर की फैमिली से आपको सेपरेट कर देगा, और जो भी ट्रांसफॉर्मेशन होता है, जो भी सडनली कुछ अगर होता है तो उन चीज़ों से भी केतु यहाँ पर आपको सेपरेट कर देगा। यानी मान लो कि आप कहीं पर जा रहे हैं और सडनली अगर एक्सीडेंट हो जाता है तो आप वहाँ से बच के आ जाएंगे, आपको कुछ नहीं होगा। तो केतु यहाँ पर सडन होने वाले जितने भी इवेंट्स होते हैं उनसे केतु यहाँ पर आपको सेपरेट कर देता है, यानी अचानक से आपकी लाइफ में कोई घटना नहीं घटेगी, या कोई घटना अगर आपकी लाइफ में होती है, कोई भी अगर एक्सीडेंटल चीज़ अगर आपकी लाइफ में होता है तो आप उससे सेपरेट हो जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी लाइफ में कोई भी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा, आपकी लाइफ में चीज़ें होंगी, आपकी लाइफ में दुर्घटनाएं होंगी, लेकिन आप उन चीज़ों से सेपरेटली बच जाएंगे। एट्थ हाउस का संबंध हिडन एनिमीज से है। तो केतु अगर एट्थ हाउस में है तो जो आपके छुपे हुए जो शत्रु हैं केतु उनको डिसॉल्व कर देगा, केतु उनको नष्ट कर देगा, खत्म कर देगा। केतु अगर नाइन्थ हाउस में है, नाइन्थ हाउस का संबंध हमारे फादर से है, टीचर से है, गुरु से है, हमारे बिलीफ से है, वर्ल्ड ट्रेवल से है।
तो केतु अगर नाइन्थ हाउस में है या सेजी साइन में है तो हो सकता है इनिशियल लाइफ में आप बहुत अच्छे प्रोफेसर हों, बहुत अच्छे टीचर हों, कोई प्रिस्ट हों, कोई गुरु हों, कोई महापंडित हों। रिलीजन में आपको बहुत ज़्यादा बिलीफ होगा, गॉड एंड गॉडेस में आपको बहुत ज़्यादा बिलीफ होगा, अपने गुरु और टीचर में आपको बहुत ज़्यादा बिलीफ होगा। लेकिन केतु आपको इन चीज़ों से सेपरेट करने के लिए आया है, इन चीज़ों से हटाने आया है। केतु आपको इन चीज़ों की नॉलेज ज़रूर देगा, इजीली आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी, आपको इजीली गुरु मिल जाएंगे, आपको इजीली हो सकता है भगवान भी मिल जाए ढूंढने से। तो इन चीज़ों में आपको इनिशियल लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल बनाएगा। आप बहुत अच्छे प्रोफेसर हो सकते हैं, आप बहुत अच्छे पंडित हो सकते हैं, आप बहुत अच्छे गुरु हो सकते हैं, आपकी नॉलेज बहुत ज़्यादा हो सकती है अपने धर्म के रिगार्डिंग। लेकिन केतु का काम है सेपरेशन। केतु चीज़ों से सेपरेट कर देता है, तो केतु आपको नाइन्थ हाउस की चीज़ों से सेपरेट कर देगा। केतु अगर टेंथ हाउस में है, टेंथ हाउस का संबंध हमारे स्टेटस से है। टेंथ हाउस जो है हमारी पब्लिक ड्यूटी है, टेंथ हाउस हमारी पब्लिक वैल्यू है, और जो भी हमारा कर्मा है उसका संबंध टेंथ हाउस से है। टेंथ हाउस का संबंध गवर्नमेंट से है, और जितनी भी गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज होती है उनका संबंध टेंथ हाउस से है। टेंथ हाउस गवर्नमेंट रोल है, यानी जो भी आप मान लो गवर्नमेंट में किसी डिपार्टमेंट में अगर आप काम करते हैं, या कोई गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, या मान लो आप कोई मिनिस्टर हैं, या आप पॉलिटिक्स में हैं, या आपको कोई पदवी मिली हुई है मान लो, आ, तो आप उन चीज़ों से सेपरेट हो सकते हैं। यानी जो भी आपकी पब्लिक वैल्यू है, जो भी आपकी पब्लिक डिग्निटी है, यानी जो भी आपकी सोशल वैल्यू है, जिस वैल्यू से, जिस पहचान से आप जाने जाते हो, वो चीज़ें आपकी लाइफ से सेपरेट हो जाएंगी। तो केतु अगर मान लो टेंथ हाउस में है और लियो साइन में है, तो हो सकता है कि आप इनिशियल लाइफ में पॉलिटिक्स में हो, हो सकता है कि कोई पॉलिटिकल जो आपके पास जो भी पॉलिटिकल जो चीज़ें हैं वो आपको फैमिली के थ्रू मिली हों, या आपके फैमिली मेम्बर जो हैं वो पॉलिटिक्स से जुड़े हुए हों, या आपके फादर जो हैं वो पॉलिटिक्स से जुड़े हुए हों, लेकिन आगे चल के आप इन चीज़ों से सेपरेट हो सकते हैं। यानी इनिशियल लाइफ में आपको वो वैल्यू मिलेगी, लेकिन आगे चल के आप इन चीज़ों से सेपरेट हो जाएंगे। या मान लो आप कोई एक्टर हैं, अगर केतु लियो साइन में है और टेंथ हाउस में मान लो आप कोई एक्टर हैं, आप कोई स्टेज परफॉर्मर हैं, तो इनिशियल लाइफ में आपको बहुत सक्सेस मिलेगी और उसके बाद आप इन चीज़ों से सेपरेट हो जाएंगे। केतु इलेवेंथ हाउस में है तो आपको लार्ज नेटवर्क सर्कल देगा, ढेर सारे फ्रेंड्स देगा, और जो इनकम के सोर्स होंगे वो भी बहुत ज़्यादा होंगे। बहुत तरीके से इनकम आपके पास आएगी, डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से इनकम आपके पास आएगी और इजी तरीके से इनकम आपके पास आएगी। मतलब इनकम के लिए आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे, बहुत ही कम एफर्ट्स लगाने से इनकम आपकी शुरू हो जाएगी। या ये हो सकता है कि आपकी फैमिली का कोई फैमिली बिजनेस हो पहले से चल रहा हो और वहाँ से कोई ना कोई इनकम आ रही हो। लेकिन केतु यहाँ पर आपके फ्रेंड लोगों से आपको सेपरेट कर सकता है। आपके जो फ्रेंड होंगे वो हो सकता है आपको चीट करें, आपको धोखा दे दें, उसके कारण आपको सेपरेशन हो। या ये हो सकता है कि स्टार्टिंग में आपने मान लो कोई फेयर या कोई बहुत बड़ी रैली या बहुत बड़ा सेमिनार किया हो या कुछ ऐसा आपने आंदोलन किया हो जिसमें आगे चल के आपको लगा हो कि ये सब बेकार की चीज़ें हैं, ठीक है ना, या उसके चक्कर में आपकी कोई बदनामी हुई हो, तो आप उन चीज़ों से धीरे धीरे करके सेपरेट होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि जो आपका गोल है वो है राहु यानी फिफ्थ हाउस, यानी क्रिएटिविटी, अकेले रह के कुछ करना, अकेले रह के कुछ ना कुछ क्रिएट करना। तो ये सारी चीज़ें आपकी लाइफ में होंगी। केतु अगर ट्वेल्थ हाउस में है तो ट्वेल्थ हाउस का संबंध ड्रीम वर्ल्ड से है। ट्वेल्थ हाउस हमारा सबकॉन्शियस माइंड है। ट्वेल्थ हाउस जो है वो हमारा स्पिरिचुअल बिलीफ है। ट्वेल्थ हाउस का संबंध हमारे एंसेस्टर्स से है। ट्वेल्थ हाउस का संबंध फॉरेन सेटलमेंट से है। ट्वेल्थ हाउस जो है वो हमारी साइकिक जर्नी है। जो भी हमारा ड्रीम वर्ल्ड है वो ट्वेल्थ हाउस है। तो हो सकता है इनिशियल लाइफ में आप कोई स्पिरिचुअल गुरु हो, आप कोई प्रोफेसर हो जो स्पिरिचुअल चीज़ों के बारे में नॉलेज रखता हो। ये भी हो सकता है कि मान लो आपका जन्म ही कहीं बाहर हुआ हो, यानी अपनी कंट्री से कहीं बाहर आपका जन्म हुआ हो, यानी मान लो आप इंडियन हैं और जन्म आपका अमेरिका में हो रहा है, जो भी फैमिली वैल्यू है आपकी अमेरिका में है। और ट्वेल्थ हाउस में अगर केतु होगा तो स्पिरिचुअल चीज़ों की मास्टरी आपके अंदर बहुत ज़्यादा होगी, यानी स्पिरिचुअल चीज़ों की नॉलेज आपके अंदर इतनी ज़्यादा होगी कि आम जो लोग होते हैं वो आपकी नॉलेज के सामने स्टैंड नहीं कर पाएंगे, because past life में आप ये सारी चीज़ें कर चुके हैं। पास्ट लाइफ में जो ये आपका केतु है ये राहु रहा होगा ट्वेल्थ हाउस में, तो ट्वेल्थ हाउस के लिए आप बहुत ज़्यादा दौड़े होंगे, भागे होंगे। ट्वेल्थ हाउस की जो भी चीज़ें हैं वो लाइफ में आपने आ, सीखी होगी, जानी होगी। तो केतु अगर पाइसिस में, अगर ट्वेल्थ हाउस में है या कहीं भी पाइसिस में ट्वेल्थ हाउस में है, तो आप एक रिलीजियस, स्पिरिचुअल, साइकिक कोई गुरु हो सकते हैं। आपकी इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा होगी। ट्वेल्थ हाउस का संबंध लॉसेस से है, तो केतु आपको यहाँ सेपरेट कर देगा लॉसेस से। इनिशियल लाइफ में आप बहुत ज़्यादा लॉस देखेंगे, लेकिन बाद बाद की जो आपकी जो लाइफ होगी उसमें आप कम लॉस देखेंगे, because Rahu जो है वो आपके सिक्स्थ हाउस में है, यानी फाइटिंग के घर में है। तो राहु यहाँ बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाएगा। तो राहु आपको काफ़ी लॉसेस से बचा देगा और आपको बहुत प्रैक्टिकल बनाएगा और आपके एनिमीज़ को राहु यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर देगा। तो गाइज, आज हमने आपको ये बताया कि केतु आपके बर्थ चार्ट में आपको किन किन चीज़ों से सेपरेट करवाता है। और अगर आप भी जानना चाहते हैं अपने केतु के बारे में, अपने बर्थ चार्ट के बारे में, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें या पर्सनली हमसे मिलना चाहें, तो आप हमारी Website के थ्रू हमें मेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और गाइस आप हमसे बात भी कर सकते हैं। So guys, thanks for watching, bye bye.